हाय गाइस, मेरा नाम Mannan है। दोस्तों आज के ये वीडियो मेरे एक सब्सक्राइबर के ऊपर है, क्योंकि एक सब्सक्राइबर का जो मोबाइल था J7 NXT Samsung का, और उसके मोबाइल का FRP unlock हमने किया है यहाँ से अपने कंप्यूटर से ऑनलाइन टाइम वीवर के जरिए से। और अगर आप जानना चाहते हैं कैसे हमने इसे अनलॉक किया, कैसे कर सकते हैं आप, तो फिर इस वीडियो को आप लास्ट तक का देखते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे EX Mannan YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप यहाँ पे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है और अभी तक आपने इस बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है, इस घंटे को आपने अभी तक नहीं दबाया तो इस घंटे को आप जरूर दबाएं। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो हम अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करेंगे, इसकी जानकारी आपको आपके मोबाइल पर मिल जाएगी और आप आसानी से देख सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैं ऑनलाइन जो है टाइम वीवर के जरिए से अपने एक सब्सक्राइबर किससे कनेक्ट हूँ अपने कंप्यूटर पर, और उसका जो मोबाइल है सैमसंग का J7 NXT और J701F, ठीक है, इस मॉडल का FRP हम अनलॉक कर रहे हैं, ठीक है, umt dongle से, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि umt dongle से FRP unlock करने के लिए सबसे पहले आपको जो है सैमसंग टूल जो है आपको सिलेक्ट करना होगा यहाँ पे। और जब आप सैमसंग टूल को सिलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में क्लिक करना है अल्टीमेट फ्लाशर पे, ठीक है। और इसके बाद इस तरह का इंटरफेस जब ओपन हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि कई सारे ऑप्शन हैं यहाँ पे। FRP tool का ऑप्शन है, कस्टम फ्लाशर का ऑप्शन है, एडवांस फ्लाशर का ऑप्शन है और फ्लाशर का ऑप्शन है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस मोबाइल का जो FRP unlock करने के लिए आपको सबसे पहले इसका ADB enable करना होगा, ठीक है। तो ADB enable आप कैसे करेंगे, तो ADB enable करने के लिए आपको एक COMBINATION FILE की जरूरत पड़ेगी जिसे आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर के कंप्यूटर पर आप देख रहे हैं कि इसके डेस्कटॉप पर एक COMBINATION FILE है यहाँ पे, और ये COMBINATION FILE जो है इसके डेस्कटॉप पे जो हमने डाला है, तो हमने अपने कंप्यूटर से इसे ट्रांसफ़र किया है इस COMBINATION FILE को, ठीक है, क्योंकि ये हमारे जो सब्सक्राइबर थे ये COMBINATION FILE डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। तो हमने अपने कंप्यूटर से जो है इनके कंप्यूटर में ट्रांसफ़र कर दिया है इस फाइल को। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि यहाँ पे आपको कस्टम फ्लाशर पे क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सब्सक्राइबर के डेस्कटॉप पर जो है ये फाइल है COMBINATION FILE, इस फाइल को हमें सेलेक्ट कर लेना है। और जब ये फाइल सेलेक्ट हो जाएगा हमारे जो है यहाँ पे अल्टीमेट टूल में, फ्लाशर में, अल्टीमेट सैमसंग फ्लाशर टूल में, उसके बाद यहाँ पे हमें जो है इनका जो सबसे टोटल से फाइल से चेक हटा देना है, अनचेक कर देना है, और सिर्फ हमें जो यहाँ पे बूट इमेज पर ही सिर्फ चेक लगा के रखना है, ठीक है, क्योंकि हमें इसका ADB enable करना है और बाकी हमें कुछ करना तो है नहीं, सिर्फ ADB enable करना है। तो ADB enable करने के लिए हमें सिर्फ ये बूट इमेज फाइल की जरूरत पड़ेगी और बूट इमेज फाइल से हम इसे मोबाइल को फ्लैश कर देंगे। तो मोबाइल को बूट कैसे कराना है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, मोबाइल को आपको सिर्फ ऑन करके रख देना है और मोबाइल को डाउनलोडिंग मोड पर आपको नहीं ले जाना है, ठीक है। ऑटोमेटिकली ये मोबाइल डाउनलोडिंग मोड में चला जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ डायरेक्ट फ्लैश दे देना है और जैसे आप फ्लैश दे देंगे मोबाइल को ऑन करके, ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग मोड पे चला जाएगा और ये COMBINATION FILE से ये मोबाइल फ्लैश हो जाएगा। और जैसे ये मोबाइल फ्लैश हो जाएगा उसके बाद आपको मोबाइल में करना क्या है दोस्तों, मैं आपको बता दूं डायरेक्टली ADB आपको पोर्ट जो है शो नहीं करेगा कोई डिवाइस मैनेजर में, आपको मोबाइल को जो है रिकवरी मोड में लेके जाना होगा। और जब आप मोबाइल को रिकवरी मोड में लेकर के जाएंगे वापस COMBINATION FILE से फ्लैश करने के बाद और रिकवरी मोड में जाने के बाद उसके बाद वहाँ पे आपको जो है उसका डाटा फैक्ट्री को रीसेट करना होगा। और डाटा फैक्ट्री जब रीसेट कर देंगे उस मोबाइल का J7 NXT का, उसके बाद उसका ADB port जो है यहाँ पे डिवाइस मैनेजर में शो करेगा, ठीक है। और जब उसका ADB port device manager में शो करेगा उसके बाद ही जो आप इसका FRP unlock कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो है COMBINATION FILE से जो है बूट इमेज फाइल से जो है सिंगल फाइल से हमने जो है इस मोबाइल को फ्लैश कर दिया है J7 NXT का। और दोस्तों मैं आपको ये मोबाइल तो दिखा नहीं सकता क्योंकि ये हमारे सब्सक्राइबर के कंप्यूटर पर ये मोबाइल लगा हुआ है, हमारे कंप्यूटर में तो लगा हुआ नहीं है कि हम आपको दिखा दें। तो दोस्तों आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमने जो है इस COMBINATION FILE से जो हमारे आप अपने सब्सक्राइबर का जो मोबाइल का जो फ्लैशिंग किया है COMBINATION FILE से बूट इमेज से, और फ्लैश करने के बाद हमने अपने सब्सक्राइबर को फ़ोन करके कहा कि आप अपने मोबाइल का जो है डाटा फैक्ट्री को रीसेट कर दें। और जैसे वो डाटा फैक्ट्री को रीसेट किया उसके बाद उसका मोबाइल फिर से ऑन हुआ और ऑन होने के बाद जब वो दोबारा वापस कंप्यूटर में लगाया तो उसका ADB port जो है उसके डिवाइस मैनेजर में जो है शो करने लगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है आप देख रहे हैं ऊपर में रिफ्रेश करना है पोर्ट पे। उसके बाद रिफ्रेश करने के बाद फिर से हमको सैमसंग मोबाइल का जो पोर्ट है वो हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद ही जो है हम इसका FRP unlock कर सकते हैं। तो उससे पहले आपको जो है दोस्तों आपको यहाँ पे जो ऑप्शन होता है ADB old FRP sorry FRP reset old और FRP reset new और उसके बाद FRP reset ADB, ठीक है। तो आपको FRP reset ADB select करना होगा और पोर्ट पे आपको यहाँ पे ADB port का इंतजार करना होगा जब तक ADB port enable होकर के आपके डिवाइस मैनेजर से शो करके जब तक आपके यहाँ पे क्या कहते हैं इस टूल में जो है अल्टीमेट फ्लैशर टूल में यहाँ पे जब पोर्ट आपका शो करेगा सैमसंग मोबाइल का ADB port यहाँ पे आप शो करेगा पूरी तरह से, उसके बाद ADB port को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको ADB FRP reset select कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद तब आपको FRP जो है रीसेट करना है। तो चलिए हम थोड़ा सा यहाँ पे इंतजार कर लेते हैं, यहाँ पोर्ट आने का यहाँ पे इंतजार कर लेते हैं कि जब तक हमारा ये सैमसंग का ADB port यहाँ पे शो नहीं करेगा तब तक हम इसका FRP unlock नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके डिवाइस मैनेजर में जो हमारे सब्सक्राइबर के जो डिवाइस मैनेजर है उसे कंप्यूटर का, तो उसके कंप्यूटर में यहाँ पे ADB Android interface यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद हम यहाँ पे इसका FRP unlock करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि इसका ADB interface show कर रहा है ऐसे कंप्यूटर में। उसके बाद चलिए हम आपको दिखाते हैं कैसे इसका FRP unlock करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है ADB आपको सिलेक्ट करना होगा FRP, ठीक है। उसके बाद आपको रीसेट FRP पे क्लिक करना होगा आपको।
तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा कि हमने ADB FRP reset पे क्लिक किया था, उसके बाद हमने डायरेक्ट FRP reset किया, लेकिन FRP reset नहीं हुआ, एरर दिया, क्योंकि हमने ऊपर में जो है ADB port को सिलेक्ट नहीं किया था, ठीक है। तो आपको वहाँ पे ऊपर में सबसे पहले जो है ADB port को सिलेक्ट करना होगा, उसके बाद जो है आप FRP reset करें तो आसानी से हो जाएगा, ठीक है। तो और दोस्तों लास्ट में मैं आपको अंत में एक बात और बता दूं कि अभी जो यहाँ पे जो ये क्या कहते हैं अल्टीमेट मल्टी टूल से जो हम इसका FRP reset कर रहे हैं J7 next का, तो ये जो FRP reset complete अभी हो जाएगा इस टूल से, उसके बाद जो है उस फ़ोन को फिर से हमें जो है उसका फ़ोन के अंदर में जाना है और फ़ोन के अंदर में जाने के बाद जो है उसके डाटा फैक्ट्री को फिर से एक बार रीसेट करना हो, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो उसका जो इंटरनल मेमोरी है उस मोबाइल का, वो उसका स्पेस कम हो जाएगा। तो आपको जब ये मोबाइल का FRP unlock हो जाएगा पूरी तरह से, आपको मोबाइल के अंदर में चले जाना है और उसका डाटा फैक्ट्री एक बार आपको फिर से रीसेट कर देना है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपके किसी काम आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें फेसबुक व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ। और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।